इसलाम अलेकम वेल्कम टू टू टेक इंसाइडर मैं आपका होज जिम्शेज जैदी और आज का हमारा टॉपिक है डैट इस वेंड पावर अब इससे पहले अपने शोज में बहुत सारे रिन्यूविबल एनरजी की बात की थी जैसे के हम विंड के उपर बात कर चुके हैं इसके लावा हमने न्यूक्लियर पार प्लांट की बात की थी अब एक ऐसी चीज़ें जो के भी रिसेर्च में भी और इतनी जादा इस नॉट डाट कामन अस कंपेर तो अधर रिन्यूविल्स यह वेफ पावर अब वेफ पावर किस तरीके से काम करती है कहां का इंस्टॉल होती है तो इसको देख लेते हैं बेसिकली वेफ पावर को यह जो कॉंसेप्ट है यह नया है डेन्मार्क में इसका इंप्लिमेंटेशन हुए अभी होता क्या है कि जो आपकी वेफ होती है ओशन जर या सीज के अंदर उनकी भी उनके अंदर ऑविसली मुव्मेंट है उनमे कीनेटिक अनरजी को भी साइन्सदानों सोच तो यह इस्तंवें इसत्माल किया तो उन्होंने चोआ किया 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 इक चोटा साइक फ्लोटिंग डेकसा बनाया उसके अंदर कुछ एक floater से design किये और वो उन्होंने पानी के अंदर submerge कर दिया अब हुआ क्या जैसी wave लगती है आकर जैसी टाइज बढ़ी होती है और wave की movement होती है पानी के अंदर तो क्या होता है कि wave flap करते और flap करने से उनके अंदर जो kinetic energy जो motion generate होता है वो आगे अपने generators को कर जाके converge कर देते हैं वो generators के अंदर जो है slight rods लगी होती है जो इसको move कर रही होती है और movement से क्या होता है कि आपके पास electricity produce होती है basic concept electricity production का है movement से जैसे कि मैंने आपको turbine जब explain किया था तो उसमें क्या होता है कि wind से turbine घूमती है इसमें क्या होता है कि आपका जो motion आ रहा है linear motion आ रहा है बट वो to and flow बैक and forth linear motion आ रहा है उससे energy generate हो इस movement से उन्होंने electricity produce की और वो जाके आगे जाके national grid में provide कर दी इसका सबसे बड़ा फाइदा यह कि इसका stable output बहुत अच्छा आता है इसमें जब भी हम वो क्या ना में recover करते हैं current voltage यह electricity हम जो भी recover करते उसमें output इतना जादा stable नहीं होता जितना के इसमें होता है इसमें आपका output बहुत बहुत आता stable आता है आपके जितने voltage आते हैं बहुत accurate आता है उसके बाद जो आगे जितने भी secretary होती है हमारी voltage conversion की voltage stabilization की वह लगा के हम एक अच्छा solid output भाहर ले ले लेते हैं अब इस चीज को हमने काफी जगाओं पर इंप्लेमेंट करना स्टार्ट किया है और यह जो converter होता है जाड़िस कॉल्ड वेव एनर्जी कंवर्टर डवी इस जिसका नाम देते हैं वेव स्टार कंपनी है जिसने एक अपना एक प्लांड इंस्टॉल किया है इन डेन्मार्क इसके अलावा UK and Scotland के अंदर इसमें काफी क काम हो रहा है और वहां पर भी एक चीज implementation आ रही है इदर की basically prediction की जाती है पहले किस जगह पर यह फीजबल है हर सी के अंदर यह इतना फीजबल नहीं होता कुछ के बहुत रफ सी होते हैं कुछ के बहुत स्टेबल सी होते हैं इवन पाकिस्तान में मैंने पता करवाय था क्योंकि दुनिया में भी even renewables में जातर solar या wind power को जो है वो जै तरजी दी जाती है as compared to wave power it's a new technology, Denmark और Scotland में इसके उपर काफी जाता काम हो रहा है, UK में हो रहा है और Holland में हो रहा है, इसके अलावा, यह floaters का सबसे बड़ा फाइदा ही है कि floaters बास वकात अगर for example, तुफान आ platform क्योंकि यह बहुत महंगा है, तो वो जो उन्हाने क्या किया कि इसमें ऐसा एक system बना जिया कि even वो उपर converge हो सकती है, इसको आप उपर उठा सकते हो at the time of storm or something like that, आपको एक video हम दिखाते है, it's a self-explanatory video, जो चीज़े मैंने भी बताई है, I guess वो video देखने के बाद बहुत इ आए चले एक video देखते हैं किया एक जिए! किया चुमाना लो उज़ुक पर उपर चए tare कि आपने वीडियो में जिस तरीके से देखा किस तरीके से फ्लोटर वगेर न लगाये वे थे और 20 फ्लोटर इन एक्सपेक्ट किया है कि अगर वे एक प्लाटफॉर्म पर इंस्टाल करते हैं तो यह प्लाटफॉर्म पर इस्टिंग यह उनिट तो मेजर ऐलेक्टिक सिटी कितना उपट आएगा मेगावर्ट बैसिकलिस को प्रोड़क्शिन के पैसिटी बताता है तो 6 मेगवाट इस इनफ तो लाइट जैसे उन्होंने बताया कि तक्रीब इससे एस्टिमेट किया सकते कि ठीक ठाक यह अपने हाउसिंग को और इंडेस्ट्रीज को इससे लाइट अप कर सकते हैं यह टेक्नोलजी रेलेटिबली नहीं हुए और इस पर मजीद काम होना बाकी है इन फ्यूशर हम देखेंगे कि इसमें कितने जादे सी से भी दुनिया मुस्तफीद हो रही है पाकिस्तान में इसको लेकर के कितना लोग सीरियस हैं उमीद करता हूं आपको आज का प्रोग्रेम बहुत अच्छा लगा होगा गोए लाइफ टीवी को यूट्यूब पे सब् भूलेगा अबने बहुत ख्यार रखेएगा अलाफ़ेश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यू